ॐ गण गणपतये नमः। श्री गुरुदेव दत्त। नमस्कार मित्रों, Prophet666 चैनल में आपका स्वागत है। कैसे हो आप? आशा करती हूँ कि आप ज़रूर कुशल मंगल होंगे।
मित्रों, आज इस वीडियो में मैं आपको वास्तु देवता का आशीर्वाद लेने के और घर में से बीमारी, क्लेश, धन की कमतरता, बुरी शक्तियों का साया इत्यादि को उखाड़ फेंकने के या पुराना मकान बेचकर नया मकान खरीदने के एक अत्यंत सरल और आसान, बिना मंत्र या यंत्र के शक्तिशाली उपाय के बारे में बताने जा रही हूँ, जो इतना आसान है कि उसका प्रयोग कोई भी व्यक्ति बिना परेशानी से कर सकता है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। इस उपाय को आप किसी भी दिन कर सकते हो और जिस दिन करना है उस दिन स्नान करके अपने घर में या अपने पूजा घर में या भगवान के फोटो के सामने धूप और दिया अवश्य प्रज्वलित करें। रात को भोजन करने से पहले अपने भोजन या थाली में से हर पदार्थ या डिश के छोटे से हिस्से को एक कागज़ के टुकड़े पर रखें और उसके बाद भोजन कीजिए। भोजन करने के बाद बिना मुंह और हाथ धोए उस कागज़ के टुकड़े को अपने घर के बाहर रखें। अगर आप फ्लैट में या अपार्टमेंट में रहते हो तो उस कागज़ के टुकड़े को हो सके तो अपने टेरेस पर या फिर घर के बाहर रास्ते पर रख सकते हो। ध्यान रहे कि भोजन शाकाहारी होना चाहिए और इस प्रयोग को केवल एक बार करना चाहिए। यदि आप अपने घर को बेचना चाहते हो और नया घर खरीदना चाहते हो तो कागज़ के टुकड़े को घर के बाहर रखने के बाद एक छोटी सी प्रार्थना बोले। प्रार्थना ऐसी हो सकती है: हे वास्तु देवता, कृपया अपना आशीर्वाद दें ताकि यह घर हमारी अच्छी कीमत पर बेच सके और हमारे बजट के अनुसार नया घर खरीदा जा सके। इस उपाय को सिर्फ एक बार पूरे आत्मविश्वास और इच्छा शक्ति से करें। इस वीडियो की अंग्रेजी आर्टिकल की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है।
अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्रभु सबका कल्याण करेंगे।